हेलो बच्चों, आप सभी का UKG कक्षा में स्वागत है। बच्चों, आज हम सेब का चित्र लेखन करेंगे। हमने इससे पहले पेड़ का चित्र लेखन किया था, आज हम करेंगे सेब का चित्र लेखन। तो बच्चों, सबसे पहले हम क्या लिखेंगे कि ये चित्र किसका है? तो ये है एक सेब, तो हम लिखेंगे यह एक सेब है। ठीक है, फिर हमें बताना है कि ये एक फल है या एक सब्जी। तो बच्चों, जैसे कि आप सबको पता है कि ये है एक फल, तो हम यहाँ पर लिखेंगे यह एक फल है, पूर्ण विराम। अब हमें बताना है इसका रंग, तो इसका रंग है लाल, तो हम यहाँ पर लिखेंगे इसका रंग लाल है, पूर्ण विराम। अब बच्चों, हमें बताना है इसका स्वाद। तो बच्चों, सेब का स्वाद कैसा होता है? मीठा। तो हम क्या लिखेंगे? यह मीठा होता है, पूर्ण विराम। तो बच्चों, चलिए एक बार जल्दी से दोहराते हैं। यह एक सेब है, यह एक फल है, इसका रंग लाल है, यह मीठा होता है। बच्चों, आप सभी को अपनी हिंदी की नोटबुक में सेब का चित्रलेखन करना है। तो बच्चों, आज के लिए इतना ही। धन्यवाद।